करनाल में नई अनाजमंडी के पास थीत करना पेंट फेक्टरी में संदिग्द परिस्थितियों में भयंकर आग लग गई आग लगने से आसपास अफरा तफरी मच गई कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया गया सुचना मिलने पर दमकल विभाग की गाड़िया मोके पर पहुची जैसे ही मामले की सुचना प्रशासन को मुली पूरा प्रशासनिक अमला भी मोके पर पहुच गया आपको बता दे कि डीसी निशान्त कुमार यादव तथा पूलीस अधिक्षक सुरेंदर सिंग भोरिया पूरे पूलीस दलबल के साथ मोके पर पहुचे फाइर बिगेड की गाड़िया भरसक परियास से जैसे तैसे आग पर काबू पाया गया आग इतनी भेंकर थी कि फैक्टरी की दिवार को भी तोटना पड़ा फिलाल पेंट फैक्टरी को कितना नुकसान हुआ है इसका भी आंकलन किया जाना है गनीमत यह है कि आग पर समे रहते काबू पालिया गया अनिता अब ये घटना भी हो सकती थी फैक्टरी के साथ ही नई अनाज मंडी है और फैक्टरी के साथ ही नेशनल हाइवे भी लगता है वहीं आग लगने के कारण अभी संदिक्द है काफी हुआ होगा मालिक को जो हाँ जो इसमें इक फिनेंशल लो सा वो काफी है बड़ जानमाल के कोई नहीं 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 तरफ से फायर टेंडर्स लगा करें इसको वहीं तक कंफाइन कर रहा है इतने गाड़िया लगी है अभी जो यहां की तो साथ फायर टेंडर्स फों की लगी हुए बाखी कुरुष्यत्र पानिपत नफल से भी आ रही है जो हमारे यहां गुड़ा केमिकल प्लांट है वहां से भी गाड़िया कोई मजदूर नहीं था फैक्टरी यह बंती और इसल प्लांट है बढ़िया नहीं रही है झाल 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 झाल